दिवारों पर पेंट क्या करना है चलो PVC पैनलिंग करवाते हैं यहां UV Marble Sheet लगवाते हैं आज कल सब लोग यही कर रहे हैं तो आपके कमेंट से की UV Marble Sheets लगवाएं कि PVC पैनलिंग अपने रूम में अपने गर में करवाएं क्योंकि देखने में दोनों बेस्ट लगती है अगर हम UV Marble Sheet की बात करें देखने में अपने पूरी दिवार पे एक इतालियन टाइल लगवाई है वैसे अगर हम PVC वाल पैनलि खर्चा बचा सकते हो कौन सी Marble Sheet आपको लगवानी है जो PVC पैनल कितना खर्चा आता है कितनी लेवर लगती है कौन सा material लगवाना है और क्या-क्या ध्यान रखना है तो दोनों का comparison करेंगे पहले मैं आपको rate analysis कर देता हूं बाकी चीज़े बाद में बताता हूं सबको पहल है यहां आपकी sealant है जहां भी आप कहीं भी इसको लगवा सकते हो लेकिन देखो इसका जो खर्चा पड़ता है वो निकाल लेते हैं फिर PVC का खर्चा निकाल लेंगे फिर मैं बताता हूं दोनों में से बेस्ट कून सी है यही main चीज है समझने वाली बाकी तो मो महाय है तो एक दिवार में पकड़ लेता हूं एक दिवार पर हमें लगवाने है दस भई दस की दिवार है और डाइरेक्ट दिवार पर लगवाने वाले हम लोग तो यो sheet आती है market में वो mostly standard size आपको मिलता है 8 भई 4 का 8 foot वो लंबी होती है ऐसे और 4 foot ऐसे होती है 8 भई 4 की sheet होती है तो उसको multiply कर लेते हैं तो 32 square feet की वो sheet होती है जो आपको market में समय मिलेगी ठीक है तो room का हम पकड़ लेते हैं room का खर्चा हमें पड़ता है 10 by 10 की हमारा room है इतना 10 by 10 का room है तो 100 square feet वो हो गया तो number of sheets कितनी लगेंगे इसको हमने wall penning सीधी सीधी करनी है तो हमें कितनी sheet लगेंगी तो जितना का हमारा room होगा उसको divide कर देना sheet कितनी size है 12 32 करते हैं तो हमें मिल जाती है 3.12 sheets हमें लगने वाली हैं तो हमें आदी sheet तो कोई देगा नी तो हमें 4 sheet लगबग लानी पड़ेंगे कितनी 4 sheets हम ला रहे हैं फिर हम बात करते हैं और direct आगे मैं बताने वाला हूँ direct simple trick से आप पूरे गर का खर्चा निकाल सकते हो 1800 रुपे की हमने sheet पकड़ ली 1.2 mm की मिल जाएगी 1.5 mm की मिल जाएगी 2 mm की मिल जाएगी 3 mm की मिल जाएगी जितनी मोटी लोगे उतना उसका खर्चा बढ़ता जाएगा तो 1800 रुपे हम पकड़ते हैं एक sheet का cost है 4 sheets हमें लगने वाली है 4 x 1800 करेंगे तो 7200 रुपया हमारा कुछ sheet का खर्चा आएगा कितना 7200 रुपया हमारा sheet लगाने का खर्चा आने वाले है फिर क्या होता है जब आप दिवार पे उस पे चिपकाते हो तो molding लगाते हो जब तो सुंदर भी दिखती है और वो भी है तो H molding होती है हमारी बीच में देखो इदर समझना कैसे sheets को लगाया जाता है यह हमारा एक room है लगा लो यह room है तो जो corners होते है वहां molding एक sheet यह लगती है molding sheets strips आती है वो यहां लगती है तो वहां U molding लगती है कौन सी U molding तो चार लगेंगी एक दो तीन चार 4 molding हमने लग लिए और बीच में हमारी हर sheet के बाद एक H molding लगती है इदर इदर तो वह 4 लगेंगी तो 500 रुपे की एक मिलती है आपको molding लबी 10 फुट की होती है तो 600 600 का हमने पकल लिए देट सो रुपे की दी चार चार लगी 600 रुपे उसका खर्चा आ गया adhesive हम चिपकाने के लिए यूज़ करते हैं तो लंसम 10 फुट के कमरे में दो बोतल लग जाती है तो 400 रुपे का उसका खर्चा आ गया labor cost इस समय चल रही है 18 रुपे से 25 रुपे पर square feet मतलब इसको मायूबी sheet को लगाने का तो मैंने 18 रुपे खर्चा पकल लिए कि 18 रुपे हमारा mystery ले रहे है तो हमारा कितनी 100 square feet का हो है मतलब area ठीक है तो 18 into 100 करेंगे तो 1800 रुपे लग बग कम से कम 1800 रुपे हमारा लगाने का labor खर्चा ले चाएगी तो total खर्चा अगर पकड़ते हैं 10,600 रुपे हमारा UB marble sheet एक दिवार पर लगाने का खर्चा रहे है कितना 10,600 रुपे और अगर हम पकड़े है 100 रुपे से square feet आता है कितना 100 रुपे पर square feet आप से rate ले ले लेंगे समय अगर हम बात करते हैं आपकी को तो आपको मिल जाएगा आपको UV marble sheet लगाने का खर्चा इस समय कितना चल रहे है अभी मैं अगर बात करूँ जो हमारा PVC paneling होती है जो PVC sheets लगती है तो उनको लगाने का खर्चा कितना आता है तो फिर भी इसके बाद फिर से हम देखो इसमें दोनों को comparison आपको मिल जाएगा हम यूबी marble sheet का देख लिए खर्चा में इतना लगबग पड़ रहा है अभी PVC का पता जल गया तो खर्चे से अगर आपका budget कम है तो आप दोनों में से कहां जा सकती हो वो आप decide कर लोगे फिर देखना है कि life किसकी ज़ादा है और best कौन सा है मैं आपको बताता हूँ आगर आप per square feet के हिसाब से देते हो एक कमरा हमारा 10 foot by 10 foot का कमरा है यहां एक खिड़की है यहां एक डोर है आपका जितना भी area होगा आप निकाल लोगे कोई दिक्कत नहीं है हम पकड़े 10 foot by 10 foot की इस दिवार का अगर हम निकाल लेंगे बाकी हम नि 65 रुपे से 65 रुपी पर square feet के साब से rate start हो गया मार्किट में 70 भी लेगा आपसे कोई 80 भी लेगा जब लेने जाओगे सब चीजे चेक कर लेना quality brand हर चीज तो अगर हम पकड़ते हैं यह 10 बच 10 की दिवार है 100 square feet area है मेरे को 65 रुपे जो कमरा starting में आपने देखा 65 रुपे rate पड़ा था पूरा material और labor के साथ तो एक दिवार को करने का खर्चा आ रहा है 6500 रुपया इस दिवार को कितना 6500 रुपया हमारा खर्चा आया और ऐसी कितनी दिवारे हैं 1,2,3,4 तो 4 दिवारे हैं 4 into 65 कितना हो गया 26,000 रुपया एक कमरे को हमें PVC पैनल लगाने का खर्चा बाकी इससे सस्ते भी आते हैं आगे बहुत बात करने वाला हूं है फिर इसमें window और door भी है वहां तो हमारा नहीं लगेगा उसको निकालना पड़ेगा 26,000 रुपया में से तो देख लेते हैं window और door का जो भी आपके गर में होगा window है हमारी 4 by 4 की 4 foot by 4 foot की दर्वाजा है हमारा 3 foot by 7 foot का यहां हमारी PVC नहीं लगने वाली है तो यह होगे 4 by 4, 12, 3 by 7, 21, 33 square feet वो एरिया हो गया तो 26,000 टोटल आया था हमारा टोटल खर्चा आया था एक कमरे का जिसमें हमने कुछ नहीं निकाला था आपको कितना 24,000 रुपेया पर रूम पड़ रहे अभी हो जाता है कि अगर हम खुद से पैनल लाएं ठीक है और लेवर भी हायर करें तो उसमें कितना खर्चा पड़ेगा मैं बताता हूं आपको देखो जो पैनल आता है हमारा 10 foot by 10 inch का पैनल आता है जो उसकी लंबाई होत होती है 10 foot और 10 inch ऐसे होता है तो इसका square feet निकालो कि कितना square feet ही होता है तो 10 inch को किसमे foot में convert करना है हमें तो उसको 12 से divide कर लेते हैं 10 का 10 यहां आ गया और इसको जब 10 को divide के रहे foot में हो गया तो वो हो गया 0.83 foot क्योंकि foot into foot multiply अगन के square feet मिल जाएगा हमें तो इन दोनों को multiply ग आता है जो जर्नल यही use को हो रहा है हर company का यही आता है कितना आ रहा है 8.3 square foot यह पैनल हमारा market में हमें मिल रहे है अभी क्या है तो हमारा उस कमरे में कितने पैनल लगेंगे total area है हमारा 400 square feet मतलब 10 foot by 10 foot की एक दिवार 2 दिवार 3 दिवार 4 400 square feet और उसमें दिवारें कितने बिंडो और खिडकियां कितना आया था 33 square feet 400-33 कर दिया 367 square foot हमारा area हो रहा है जिसमें हमारी PVC ओ लगने वाली है और एक PVC कितने नंबरा पैनल कितने लगेंगे एक पैनल का square feet आया 8.3 total area आया 367 तो उसको divide कर देंगे 8.3 से total area divided by one panel करेंगे तो हमें मिल जाएगा number of panels कितने लगेंगे तो इससे आप calculation भी कर सकते हो आपके पूरे गर में कितना PVC पैनल लगने वाला है तो वो हो गया 42.2 नग मतलब 45 नग 45 नग हमारे PVC पैनल हमें चाहिए उस कमरे में लगाने के लिए 45 नग आगया अब भी एक चीज देखना जो market में पर पीस पैनल आता है पर पीस कितने का पढ़ता है वो दुकानदार को पढ़ता है मैं बता दूँ आपको आपको शौक हो जाओगे सुनके कि 500 रुपे से start हो जाता है 500 रुपे पर पीस अच्छी quality का कोई बुरी quality का नहीं जहां आपको 10 रुपे स्केर फीट 15 रुपे स्केर फीट 16 रुपे पर स्केर फीट 17 रुपे पर स्केर फीट ये कोई अपने से बात नहीं कर रहा हूँ सामने आप लिस्ट भी देख रहे हो इंडिया माट पर मिल जाएगा और अगर पता करोगे ऐसे आपको supplier मिल जाएगे बस आपको bulk quantity में उठाना बड़ता है 1000 स्केर फीट के गर में लगाओगे इतना में दे देते हैं वो इस प्राइस में तो मैंने पकल लिया मैंने कम भी नहीं पकड़ा मैंने double rate पकल लिया कि हमें एक piece पड़ता है 200 रुपे गा इससे आदे में पड़ता है मैं अभी बोल रह तो 11,250 रुपे का हमारा material आ जाएगा कितना 11,250 रुपे का फिर labor rate इस समय मार्किट में 13,14,15 रुपे आपको मिल जाएगी total area हमारा था 367 इस कमरे का 360 per square feet के साफ़ से हम labor देंगे 13 रुपे 367 इस तो 13 रुपे किया तो 4771 रुपे हमारा labor का खर्चा आगया ठीक है तो extra cost पकड़ लेते हैं जो पटी एल पटी यूज़ की जाती है 100-100 रुपे में मिल जाती है वो एक कमरे में कितनी 4 या 5 6 पकड़ लो 7 पकड़ लो बेस्टेज भी होती है तो 700 रुपे उसका हो गया फिर आपका जो glue बगरा adhesive यूज़ किया जाता है चिपकाने के लिए वो पकड़ लो 300 रुपे गा इतना में लगेगा ये extra cost हमने पकड़ ली और total बना 17,021 रुपे मतलब 17,000 रुपे लग रहा है हमारा अगर हमने खुला डुला पकड़ा material प्लस लेवर तो हमारा material प्लस ल आपको कितने में पड़ेगा वो 23,000 मतलब लगा लो 24,000 हो गया था ना 4,000 मतलब 7,000 रुपे का खर्चा बच रहा है सीधा सीधा 7,000 नहीं बचेगा आदा आदा खर्चा बचता है अगर आपने अच्छे से research की अच्छे से material मंगवाया अच्छे से leverage की तो आदा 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 बच जाता है PVC पैनल वाल पे करवाने का देखो दोनों 10 भाई 10 की दिवारें थे हमें आइडिया लग गया एक में हमें लगबग 17,000 रुपया खर्चा आ रहा है एक में हमें आ रहा है 10,000 रुपय खर्चा तो अगर हम बजट की बात करें तो सस्ता आपको सबसे ज़्यदा PVC से क्यों देखो यूबी मार्बल शीट अगर दिवार पर डायरेक्ट चिपकाते हो तो निकलने के चांसिस काफी ज़्यदा रहते क्योंकि उसमें कोई स्क्रूब गरा नहीं लगा है डायरेक्ट वह एडिजीब से जुड़ा हुआ है तो अगर सीलन आई जा थोड़े होने के चांसिस होते हैं लेकिन यूबी मार्बल शीट में छांसिस नहीं होते यूबी मार्बल शीट में एक दिक्कत और रहती है अगर क्या बोलते उस पे स्टेंड बगारा पढ़ रहा है कोई दाग पढ़ रहा है तो इसे पानी से आप इजली साफ कर लोगे ना फटने क chances ज़ादा कम रहते हैं अगर थिकनेस उसकी ज़ादा लेकिन PVC की sheets जो रहती है इन में color faint होता है और अगर stain लग गया तो साफ थोड़ा कम होता है as compared to this और फिर हम बात करें तो अगर इसमें जोर से मारोगे तो chances होते हैं कि वो फोर लेकिन अगर आपको अपना देखना बढ़ेगी आपको किसी हिसाब से करबाना है मेरे ख्याल में अगर आप एक दिवार पे UV marble sheet लगवाते हूँ वाकी तीन पे PVC तो वो भी काफी ज़्यादा अच्छा आपके गर पे रहेगा आइडिया लगए होगा अगर आइडिया नहीं लगए कमेंट करो फिर से वीडियो आएगी अभी comparison होगा लोवर्स और PVC पैनल का फिर wallpaper और PVC पैनल का तो ऐसे comparison लाते रहेंगे जो आपको suit करता है वो आप लगवा सकते हो अभी मैं लेतना हूँ अलविदा